आज हम बनाएंगे साबुदाने से चिला, तो इसे हम बना सकते बृत में और इसका सेवन कर सकते, सेंधा नमक और काली मेश डालके और दही के साथ इसे खा सकते, और अगर हम नाश्ते में इसे बना रहे हैं, तो हम मन चाहिए कोई भी चटपटी चटनी बना सकते इसके साथ ह तो अगर आपके पास टाइम ना हो और नाश्ता जल्दी बनाना पड़े तो आप इस बड़े दाने को अगर आपके बड़ा दाना है तो आप इसको मिक्सर ग्राइंडर में इसको ग्राइंड कर ले और फिर इसे सोक करें तो उससे उसका दाना बहुत ही बारीक हो जाता है और बहुत जल्दी उससे हम सोक करके कुछ भी बना सकते हैं साबुदाने से उसका बड़ा भी बना सकते हैं पराठा बना सकते हैं चिल्ला भी बना सकते हैं तो चलिए इसे जितना अपने चिल्ले बनान तो आप 10 मिनित के पाद चेक कर सकते हैं, कि पानी अगर कम हो तो आप इसमें और आड़ कर दें, लगबग आदा घंटा आप इसे भिगो के रखें, तो देखें कितना नरम हो चुका है, क्योंकि ये छोटा दाना बारिक हमने बना लिया था, मिक्सर ग्राइडर में ग्राइड अगर आपके पास curry leaves ना हो तो आप धनिया, हरा धनिया का flavor डाल सकते हैं, मंचा कोई भी मसाला इसमें डाल सकते हैं, अगर आपका ब्रत ना हो जो भी आप इसमें मसाला डाल सकते हैं, तो देखें ये बाटर कितना स्मूध हो गया है, बन चुका है, इसमें हम डालेंगे थो तो एक तम ये बाटर स्मूध स्यरसा त्यार हो चुका है, तो थोड़ा सांबर पाउडर इसमें डाला है, करी लीव्स की बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रहे हैं, स्वाद अनुसा नमक, पैटरे बहुत जादा हो गया है, तो थोड़ा सा मैं निकाल लेती हूं इसमें डालेंगे हम तीन छोटे-छोटे आलू मैंने लिए, उसे हम ग्रेट कर लेंगे, और इसमें हम मिक्स करेंगे, बहुत ही कम इंग्रीडियन्स देके यह बनाया है, आप जरू से इसे ट्राइ कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और अगर रेसेपी पसंद आए, तो प्लीज लाइक कीजिएगा, आलो को थोड़ा ग्रेट करके डालने से अच्छी तरह से मिक्स हो जाते हैं, तो चलिए हम इसे मिक्स कर लेते हैं, तो इसे मैं बना रही हूँ लोहे की तबे पे, आप चाहे तो इसे नॉन स्टिक पे भी बना सकते हैं, तो लुहे कर तबे को आप बहुत अच्छी तरह से गरम कर लें थोड़ा सा तेल डालके उसको थोड़ा नमक कम था तो मैं इसमें अड़िक कर लिया है और अब हम इसे गरम तबे पे इस बैटर को डालेंगे और स्लो आच में इसे तीन से चार मिनिट तक एक साइड को पकने देंगे और फिर हम इसे फिलिप करेंगे धयान रखे आवगर स्लो आच में ही हम इसे बनाएंगे और थोड़ा देर लगती है पकने के लिए और फिर ही आप इसे फिलिप करें जब एक साइड ये पूरा पक जाएगा तो ये अपने आप ही फिलिप कर देंगे हम अपने आप ही ये फिलिप असानी से हो जाएगा नहीं तो तूट जाएगा तो इस बात का अब ध्यान रखें तो इस तरह से हम अपने सावोदाने के चिल्ले सब उतार लेंगे और इसे अपनी मन चाही चतनी के साथ इसको सर्फ कर सकते हैं और व्रत में इसे हम दही के साथ भी सर्फ कर सकते हैं तो हमारा चिल्ला त्यार है इसे हम सर्फ करेंगे दही के साथ आप जरूर से इसे बना के प्रत में भी खायेगा और ऐसे भी आप नाश्ते में से सर्फ कर सकते हैं so friends do take good care of yourself stay safe stay healthy and productive thanks for watching my video bye bye